ताइपस ओफ कल्चर मीडिया अभी हम दिखेंगे सबसे पहले डिसक्स करेंगे बेस्ट ओन दा फिजिकल स्टेट जैसे कि हमें पता है सॉलेट सेमी सॉलेड और लिपेड तो पेस्ट ओन फिजिकल स्टेट सबसे पहले इस ग्रॉप में से सॉलेड मीडिया मीडिया को सॉलेड बनाने के लिए हम एगर को यूज करते हैं कि मीडिया को हम सॉलेड बना सके एगर क्या है बजाते ऐगर एक गोल्डन यल्लो ग्रेणियूलर पोर्डर होता है जिसको हम एक्स्ट्रैट करते हैं किसे बला सी वीड से हम सी वीड से लेते हैं एगर को और उसकी पॉadr को हम चिड़काते हैं अपने उसके उपर आप जो कलचर मीडिया है हमारा कुछर मीडिया तो उसको लेख कर किपा है ऑगर होिकलर कैह या ठीकुषिट चया ह्छाहिज अगर को फाइदा वो यह कि 98 इंडेग्रेंट पे जा कि वो मेंट इना शुरू हो जाता है सो सफिशेट हीट देने के बाद भी एकर जो है अपनी स्टेट को मेंटेन रखता है अंटिल अनलेस कि 98 देग्रेंट तक हम पहुंचना जाए ठीक है तक तक यह सॉलिड फॉर्म में ही रहता ह तक है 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 this is golden yellow this is golden yellow granular substance granular substance we extracted agar from seaweeds agar bacteria can't damage or affected the agar agar melt at 98 degree centigrade यह जो दूर feature एसके यह और यह उसके साथ साथ और solidifying the media यह तीन इसकी जो important feature है एगर के यह बहुत vital role प्ले करते हैं क्योंकि damage bacteria कोई भी damage रो नहीं कर सकता उन्दा agar also agar melts at 98 degree centigrade so that's why agar play a vital role in solidifying the media उसके साथ साथ हम देखेंगे semi-solid media को उसमें क्या होता है semi-solid media semi-solid media जो है यह हम यूज करते है just motility देखतें के लिए हम demonstrate करते है इसे कि हमारी जो bacteria है उसकी motility है या नहीं so हम यह सेपरेट कर सकते हैं non-motile bacteria from the motile bacteria for that purpose we use semi-solid media we can write here semi-solid media is used for the demonstrating the motility of bacteria motility of bacteria so we can write this media held out us from separating in separating in separating non-motile bacteria non-motile bacteria from motile one that's why semi-solid media is necessary for the separation of non-motile bacteria from the motile one तो इसे हम लगा सकते पता कि हमारा motile कौन सा है non-motile कौन सा है और differentiate करने के लिए important media है third liquid liquid media liquid media जो होता है sometime this media is also known as nutrient growth उसके अलावा liquid media के अंदर bacteria जो है just turbidity जो है वो शो करता है और इसकी example जो है हमारे पास nutrient growth हम डिसकास करें है nutrient growth simple media के अंदर कि क्या होता है किसे बना होता है हम ने जो बेक्तिरिया जो बेक्तिरिया जो है तर्बिटिटिए हैर अब हम स्टार्ट करेंगे हमारे जो बेस्ट और फिजिकल स्टेट पे अब हम इंग्रिडियन की बेस्ट पे स्टार्ड करते हैं अपनी मीडिया को और हम देखते हैं कि उसकी के इन पॉर्टेंस है कुलचर मीडिया कि बेस्ट ऑन इंग्रिडियन इंग्रिडियन जिसमें सब से पहने हम देखेंगे सिल्पन मीडिया को इसके अंदर इसकी जो ख्लासिकल एक्जेंपल है जैसे अभी हमने यहां डिसकार भी है लिक्विड मीडिया न्यूटर्ण ब्रोथ जो है इसकी ख्लासिकल एक्जेंपल है से पल मीडिया की इसके ब्रोथ और इसमें क्या होता है इसमें होता है होता है यह सारी तीन चीजों से मिल के बना होता है सिंपल मीडिया दर हम बात करता है कंफ्लेक्स मीडिया की वह इसके अधर गड़ जो है लासिकल आते हैं और हम बताने सकते डिफिकल्टी होती है इसमेर चीज जोगाने के इसमें कि चीजे और कौन से रहल करी से यह हैं रिफिकलिटी के वायोज इससी कॉर्श्य न मेटेशनी के सब्सक्राइश गड़ जोगने , पर फ्रेनी के चाहि कि थी यह खालत है इंडिए निस्मीड अधिस्मीड इस्मीडिए इस्मीड इस्मीडिए synthetic or defined media यह मदा media जो होता है यह pure chemical से बना होता है और well known होती है इसकी composition भी और ingredient भी इसके अंदर के कौन-कौन से ingredient है how is it better, बड़ा है, इसावी Eigen। जो कौन से आजर करते है। इसकी फेदिव मालगा करते हैं तूंग होता है। किस पर्पस के लिए थे यह रिसेर्च, फेदिव और चौन और चौन बंगा कौन। इस सारे वेल नौन होते हैं और यह बना होता है वन परसंट पेप्टोन से प्लस 0.5 परसंट सूडियम कुलराइड से प्लस 0.5 परसंट सूडियम कुलराइड होता है इन वाटर इन चीज़ में परसंट पेप्टोन प्लस 0.5 परसंट सूडियम कुलराइड इन वाटर